Hello everyone, how are you guys? I really hope you all are doing well. तो आज की video जो होने वाली है उसमें हम डिस्कस करेंगे Biology में जो क्वेश्चंस आए हैं 2020 और 21 में SSC CHSL में जितने क्वेश्चंस आए हैं हम सारे डिस्कस करने वाले हैं। और जैसे आपको पता है कि Biology का वेटेज बहुत ज़्यादा होता है तो आप समझ सकते हैं कि कितने सारे क्वेश्चंस होने वाले हैं। हमने दो पार्ट में video डिवाइड की हुई है chsl की, 2020 से 21 में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनकी, ताकि ज़्यादा लेंथ ना हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं। लेकिन video शुरू करने से पहले मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको पूरा कंप्लीट कोर्स करना है तो वो ऐप पे ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, सारी वीडियो, सारा सिलेबस कवर्ड है, तो आप जाके एनरोल कर सकते हैं, आप बैच ले सकते हैं। उसके साथ हम जो पॉलिटी की क्लासेस हैं वो बिल्कुल फ्री हैं, साथ ही साथ पीडीएफ्स भी अवेलेबल हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम करने वाले हैं 2021 के क्वेश्चंस जो हैं, जो बिल्कुल रिसेंट हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। Which level of the food chain includes millipede, springtails, woodlice, dung flies and slugs that feed on the dead or decaying plants or animals? जो फूड चेन होती है, खाद्य श्रृंखला होती है, उसमें किस स्तर में मिलीपिड, ये होता है कान खजूरा, ठीक है, इसके अलावा स्प्रिंग टेल, वुड लाइस, गोबर मक्खियाँ, मतलब जो ये सब चीज़ें कौन से क्लास में आती हैं, कौन से कैटेगरी में आती हैं। नॉर्मली ये वो हैं जब आपने देखा होगा कुछ खाने की चीज़ रखी रह जाए कहीं पे बहुत दिनों तक, सड़ जाती है, तो छोटे-छोटे मच्छर ऊपर उसमें घूमने लगते हैं, तो वो कौन सी क्लास में आते हैं? तो ये ऑलरेडी क्लासेस में मैं कवर कर चुकी हूँ। ये आते हैं डेट्रिटिवोर्स यानी अपर्दाहारी में, तो इसका आंसर हो गया अपर्दाहारी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो which cell theory proved that quasi fluid nature of lipid enables lateral movement of proteins within the overall bilayer, यानी कौन सी थ्योरी है, कौन सा सिद्धांत है जिसने ये साबित कर दिया था कि जो लिपिड्स होते हैं यानी जो वसा है, फैट है, उनकी जो नेचर होती है वो बिल्कुल फ्लूइड नहीं होती, वो बिल्कुल सॉलिड नहीं होते, ना तो ठोस होते हैं ना तरल होते हैं, वो आधे तरल होते हैं, मतलब उनकी नेचर बीच में होती है। और इसी वजह से जो प्रोटीन है, क्योंकि वो जो लेयर बनाते हैं प्रोटीन इनके अंदर या बाहर जो जा सकता है, इसीलिए जा सकता है क्योंकि जो उसकी नेचर है वो व-, आधी लिक्विड है, यानी क्वासी फ्लूइड है, क्योंकि अगर सॉलिड होता तो नहीं जा पाता, लिक्विड होता तो चला जाएगा, लेकिन ये लिक्विड नहीं था, ये आधा लिक्विड था, तो आधे लिक्विड होने की वजह से। तो वो कौन सा थ्योरी है, ये भी ऑलरेडी मैं आपके, अ, जो वन लाइनर्स थे मैं उनमें कवर करा चुकी हूँ Biology में। ये था फ्लूइड मोसाइक मॉडल यानी द्रव मोज़ेक मॉडल। इसके अलावा वैक्यूल थ्योरी ऑब्वियसली बात है वैक्यूल से रिलेटेड होगी। सेल थ्योरी मैं पढ़ा चुकी हूँ कि हर चीज़ सेल से मिलकर बनी है, कोशिका से मिलकर बनी है। मॉडल ऑफ गोल्गी बॉडीज यानी जो गोल्जी काय हैं उनके बारे में आपको ऑब्वियसली बात है उसमें आप उन्हीं के बारे में पढ़ेंगे। तो ऑड वन आउट फिर भी जो है ये फ्लूइड मोसेक मॉडल ही था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
Which of the following is a type of bryophyte? इनमें से कौन सा एक ब्रायोफाइट है जो अलग-अलग वातावरण में रह सकता है, that lives in many environments and is character by its small flattened leaves, root like rhizoids and peristome. यानी इसमें क्या है, छोटे और चपटे पत्ते हैं, जड़ हैं जैसे प्रकंद यानी राइजॉइड्स होती हैं, छोटी छोटी गांठें होती हैं और पेरिस्टोम होते हैं। तो पहली चीज़ तो ये है कि आपको एक ब्रायोफाइट आपको ढूंढना है। चार एग्जाम्पल है, इनमें से ब्रायोफाइट एक ही है सिर्फ। तो पहली चीज़ तो ये है कि आपको उसे ढूंढना पड़ेगा। दूसरी चीज़, ये मैं आपको ऑलरेडी क्लासेस में कवर करा चुकी हूँ और मैंने आपको एग्जाम्पल्स भी लर्न कराए थे। चार ऑप्शन है, क्लेडोफोरा, अल्वा, यूलोथ्रिक्स और फ्यूनेरिया। इसका आंसर है फ्यूनेरिया, क्योंकि फ्यूनेरिया ही है जो एक ब्रायोफाइट है। आप देख सकते हैं ये होता है फ्यूनेरिया, बिल्कुल ऊपर से जो इसकी पत्तियां होती हैं बिल्कुल चपटी होती हैं। तो ब्रायोफाइट एक ही है, वो कौन सा था, फ्यूनेरिया। तो ये क्वेश्चन था, ये है फ्यूनेरिया। ये ऑलरेडी मैं क्लासेस में एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, आपने वहां भी ये डायग्राम देखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विच रेड ऑरेंज पिगमेंट, कौन सा लाल और नारंगी रंग का जो एक रंग होता है जो प्लांट्स में भी मिलेगा और फ्रूट्स में भी मिलेगा, जैसे कैरेट। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। जो कैरेट्स होती हैं, टमाटर होता है, मेनली कैरेट के ऊपर आता है, आता ही आता है कि गाजर का जो रंग है वो किस केमिकल की वजह से होता है। और ये जो केमिकल है ये हमारे लिए एंटीऑक्सीडेंट है, मतलब ऑक्सीजन से इतनी जल्दी रिएक्शन नहीं करने देगा। इसके अलावा ये ब्रेन, स्किन, लंग्स और आईज के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। तो चार ऑप्शन है, बीटा कैरोटीन, जिएक्सेंथिन, ल्यूटीन और बीटा क्रिप्टोक्सेंथिन। तो इनमें से एक ही आंसर है, वो है बीटा कैरोटीन। जब भी लाल या ऑरेंज, रेड और ऑरेंज रंग की बात करेंगे, कलर की बात करेंगे, कैरेट वर्ड आएगा ही आएगा। कैरोटीन तो बीटा कैरोटीन वर्ड है, जो, जो क्या पिगमेंट है वो बीटा कैरोटीन है। तो ये था इसका आंसर। अब हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अंडर द इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, यानी इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की पावर बहुत अच्छी होती है, बहुत हाई होती है। Which cell organelle is visible as either clusters or single small dots that float freely in the cytoplasm? यानी इनमें से कौन सा कोशिकांग ऐसा है जो गुच्छे के रूप में मिल सकता है, अकेले अकेले भी मिल सकता है और कोशिका द्रव में स्वतंत्र रूप से तैरते हैं। आप खुद बताओ, छोटी छोटी डॉट्स, छोटी छोटी बॉडीज जो होती हैं, जो तैरती रहती हैं, वो कौन कौन सी होती हैं? एक तो लाइसोसोम्स, लाइसोसोम्स भी अकेले अकेले तैरते रहते हैं, लेकिन गुच्छे में नहीं मिलते। गुच्छे में सिर्फ जो मिलेंगे, जो बिल्कुल डॉट्स की तरह मिलेंगे, वो होते हैं। आप इनमें से ही देख लो कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो डॉट्स की तरह बनाते थे। आप बनाते थे राइबोसोम्स, राइबोसोम्स आप डॉट्स की तरह ही बनाते थे। तो राइबोसोम्स हैं जो फ्रीली मिल सकते हैं, क्लस्टर्स में मिल सकते हैं। तो इसका आंसर हो गया राइबोसोम्स, क्योंकि इसके अलावा गोल्गी अपरेटस की बात करूं तो इनका स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप से था।
तो ये डेफिनेटली नहीं होंगे। पेरियोक्सिसोम्स की बात करूं तो ये आपने बनाए ही नहीं थे, ये पढ़े ही नहीं थे, बिल्कुल डीपर लेवल पे है, इसमें जाना ही नहीं है। वेसिकल्स की बात करूं तो वेसिकल्स आपने ऐसे बनाई थी, ठीक है, और इनफैक्ट ये भी पढ़ाई बनाई नहीं थी आपने, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में पढ़ी थी कि जो ईआर होती है वो कुछ इस तरी, इस तरीके से होती है, तो ये भी नहीं आपने इनमें से पढ़ी सिर्फ दो चीज़ें रखी हैं, गोल्गी अपरेटस और राइबोसोम्स। गोल्गी अपरेटस आपको पता है ऐसा दिखता है क्योंकि गोल्गी अपरेटस को मैंने गुरुजी के नाम से याद कराया था और गुरुजी टीका लगाते हैं, तो ये नहीं हो सकता, तो इसका आंसर क्या होगा, राइबोसोम्स होगा। चलिए, identify the element that helps to trap light energy that is essential for photosynthesis. उस अवयव की पहचान करें जो प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करने में मदद करता है। नॉर्मली जो प्लांट्स में मिलेगा केमिकल जो सनलाइट को एब्जॉर्ब करेगा वो होता है क्लोरोफिल, लेकिन अब आप देख लो क्लोरोफिल I don't think कि ऑप्शन में है। Cristae, carotenoid, amyloplast, vacuoles. Vacuole तो डेफिनेटली नहीं है, क्रिस्टेई भी नहीं है। क्रिस्टेई क्या थे मैं बता देती हूँ, ये माइटोकॉन्ड्रिया था आपका, अगर आपको याद हो, मैंने कुछ इस टाइप से माइटोकॉन्ड्रिया बनाया था। माइटोकॉन्ड्रिया में ना दो तह होती हैं, एक बाहर वाली और एक अंदर वाली। तो ये जो फोल्ड होते हैं ना, ये फोल्ड, इनको बोलते हैं क्रिस्टेई। तो क्रिस्टेई नहीं है। कैरोटिनॉइड और अमाइलोप्लास्ट, अमाइलोप्लास्ट तो प्लास्टिड का हिस्सा है, अमाइलोप्लास्ट में कुछ नहीं मिलता क्योंकि क्लोरोफिल मिलता है क्लोरोप्लास्ट में। क्लोरोफिल जो मिलता है हरे रंग का, वो आप समझ लो उसमें जो एक केमिकल है कैरोटिनॉइड, तो कैरोटिनॉइड है जिसकी वजह से क्वेश्चन आ सकता है कि हाँ ये चार चीज़ें हैं सेल में से, एक कोशिका में चार चीज़ें हैं, तो इनमें से क्लोरोफिल या सनलाइट को एब्जॉर्ब करने में कौन मदद करेगा, तो क्लोरोफिल के अंदर जो प्रेजेंट होगा यानी कैरोटिनॉइड, तो कैरोटिनॉइड है जिसकी वजह से सनलाइट ट्रैप होती है। Which of the following artificial colouring agent, कौन सा है कृत्रिम रंग देने वाला जो ऐसा तत्व है जो जिसको हम कहाँ यूज करते हैं, सॉस, सूप, ब्रॉथ्स। ब्रॉथ्स का मतलब होता है जो हम पानी उबालते हैं आ, या जो हम खिचड़ी टाइप बनाते हैं, bakery, dairy products, sea food, condiments, breath fresheners, desserts, convenience foods and beverages. इनमें से कौन सा है जो हम यूज़ करते हैं? नॉर्मली सॉस, अगर सॉस और सूप की बात करें तो येलो कलर का हम ऐड करते हैं, जो आर्टिफिशियल कलरिंग ऐड करते हैं, ग्रेवी में ऐड करते हैं, येलो कलर का ऐड करते हैं। तो ऑयल रेड, रेड नहीं डलेंगे, ऑरेंज नहीं डलेगा, एसिड तो हम डाल ही नहीं सकते। इसका आंसर है quinine yellow. Quinine yellow artificial colour है जो आप नॉर्मली सॉस, आपका सूप हो गया, ग्रेवी हो गया, जितनी भी चीज़ें होती हैं, दूध के प्रोडक्ट्स में येलो कलर की आर्टिफिशियल कलरिंग डाली जाती है जो डेयरी के प्रोडक्ट्स होते हैं। तो येलो कलर जो आता है वो क्विनाइन येलो की वजह से आता है, तो इसका आंसर क्विनाइन येलो है।
चलिए, how do the red algae reproduce vegetatively? जो लाल रंग की शैवाल होती है, रेड एल्गेई होती है, वो कैसे जो है आ, आप ये समझ सकते हो कैसे अपना प्रजनन करती है। तो पहले तो आपको मैं रेड एल्गेई दिखा सकती हूँ, ऐसी होती है, और अगर इसको प्रजनन करना होता है तो कैसे करती है। तो अब जो मैं एग्जाम्पल लूंगी वो मैं रेड एल्गेई का नहीं लूंगी, मैं ग्रीन एल्गेई का ले रही हूँ क्योंकि वो भी ऐसे ही रिप्रोड्यूस करती है। मैं बात करती हूँ स्पाइरोगाइरा की। स्पाइरोगाइरा एक शैवाल है, आपको ये भी बता दूं, और ये ना गुच्छों के फॉर्म में मिलती है। ये स्पाइरोगाइरा है, इसका हिंदी में भी नाम इसको स्पाइरोगाइरा ही बोलते हैं। एक शैवाल है, हरे रंग की होती है, इसको मेराइन सिल्क भी बोला जाता है कि पानी में मिलने वाली सिल्क है ये, ठीक है, क्योंकि गुच्छों की फॉर्म में मिलती है। तो ये है आपकी स्पाइरोगाइरा। तो ये कैसे अपना प्रजनन करती है? तो मान लो ये स्पाइरोगाइरा है, मैच्योर हो गई है, बड़ी हो गई है, तो ये क्या करेगी, अगर गलती से, ठीक है, ये क्या करेगी, ये अपने आप को तोड़ लेगी तीन अलग अलग हिस्सों में, और हर हिस्सा एक नया स्पाइरोगाइरा बन जाएगा, और इसको बोलते हैं फ्रेगमेंटेशन। इस तरीके से फ्रेगमेंटेशन का मतलब होता है हिस्से, यानी स्पाइरोगाइरा अपने आप के हिस्से कर लेगी और हर हिस्सा एक नया स्पाइरोगाइरा, हर शैवाल एक शैवाल का हर हिस्सा, एल्गेई का हर हिस्सा एक नई एल्गेई बन जाएगा। तो इसका आंसर है फ्रेगमेंटेशन, यानी खंडन से, यानी अपने आप को तीन हिस्सों में खंडित यानी डिवाइड कर लेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात अगर हम करें, Which of the following is a type of large brown seaweed that grows in shallow nutrient rich salt water near coastal fronts around the world? ये मैं आपको, मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है वन लाइनर्स में कि इनमें से कौन सी ब्राउन कलर की, भूरे रंग की एक शैवाल है जिसका साइज बहुत बड़ा होता है और नॉर्मली खारे पानी में मिलती है, तो वो है आपकी केल्प। केल्प जो है वो न्यूट्रिशियस भी काफ़ी होती है। तो ये क्या है, ये है बहुत बड़ी साइज में बड़ी होती है, ब्राउन कलर की होती है, केल्प इसका आंसर है। ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ आपको वन लाइनर्स की क्लास में। चलिए, how is tuberculosis spread in humans? मनुष्यों में तपेदिक कैसे फैलता है? ट्यूबरक्लोसिस को हम टीबी बोलते हैं, ठीक है, और टीबी आपको पता है ना, कफ वगैरह जब होता है तो टीबी बन जाता है वो। तो कैसे होता है, अगर आप खांसते हो तो जो ड्रॉपलेट्स होती हैं वो बाहर जाती हैं, और वो ड्रॉपलेट्स अगर कोई और अपने सांस के थ्रू अंदर ले ले तो उससे फैलता है। तो ये होता है ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, यानी छोटी बूंद संक्रमण। सॉइल के साथ नहीं होता, स्किन के साथ टच करने से भी नहीं होता, डायरेक्ट टचिंग से भी नहीं होता, ये हमेशा ड्रॉपलेट्स सांस के साथ होता है जब आप छींकते हो या खांसते हो उस टाइम पे। तो इसका आंसर है ड्रॉपलेट इन्फेक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is not a symptom of beri beri?
Cause due to the due to the deficiency of vitamin B one, इनमें से कौन सा जो है एक सिम्टम नहीं है बेरी बेरी का जो बी वन की डेफिशिएंसी से होता है। तो चलिए बात करते हैं। आपको मैं बता दूं बी वन की डेफिशिएंसी से होता क्या है, कमजोरी आ जाती है, दर्द होने लग जाता है, आईज का जो मूवमेंट है उस पर फर्क पड़ेगा और बहुत ज़्यादा मतलब आपका जो मूवमेंट होंगे वो प्रॉपरली नहीं हो पाएंगे। तो चार ऑप्शन है। स्लो हीलिंग वुंड्स, यानी जो आपके जख्म होंगे वो धीरे धीरे भरेंगे, कोई मतलब नहीं है इसका, आई I mean mean, यही इसका आंसर है, इसका लेना देना नहीं है बी वन की डेफिशिएंसी से। इन्होंने यही पूछा था कि बी वन की डेफिशिएंसी से, बी वन की कमी से क्या नहीं होता, तो ये नहीं होता। अगर आपके जख्म नहीं भर रहे हैं तो वो बॉडी के अंदर कुछ और कमी है, विटामिन की कमी नहीं है। डिफिकल्टी डिफिकल्टी स्पीकिंग, बोलने में परेशानी होती है। इनवॉलेंट्री आई मूवमेंट, आंखों का कुछ ना कुछ मूवमेंट होता रहेगा जो आपके कंट्रोल में नहीं होगा। पेन इन द लिम्स, हाथ पैरों में दर्द रहेगा। तो ये सब कुछ बी की वजह से होता है, लेकिन ये बी की वजह से नहीं होता। Which of the following is a group of primitive vertebrates, इनमें से कौन सा आदिम कशेरुकियों का एक समूह है, एक ग्रुप है जिनका जॉलेस सकिंग माउथ होता है, जबाड़ा नहीं होता, एक मुंह होता है जो चूसने के लिए वो यूज करते हैं। नो लिम्स, कोई हाथ पैर नहीं होते, कोई ऑर्गन नहीं होता। एक मतलब एक ऐसा जानवर, एक ऐसा ग्रुप जिसमें ना तो हाथ है ना पैर है, सिर्फ मुंह है, वो भी आ, बिल्कुल गोल मुंह है, जबाड़ा नहीं है, चूसने का काम करते हैं। तो ऐसे कौन से जानवर हैं? ये मैं आपको प्रॉपरली एक्सप्लेन किया था। ये जानवर होते हैं साइक्लोस्टोमेटा। साइक्लोस्टोमेटा, आप एक बात, अगर आप सभी कुछ देखोगे ना, आपने जहाँ पे पढ़ा था एनिमल्स का क्लासिफिकेशन, मैंने आपको क्लास में समझाया था कि जानवरों को हम किस किस में बांटते हैं, ऐसे जानवर मैंने कहीं नहीं पढ़ाए। एस्केलमेंट्स में नहीं पढ़ाए, आर्थ्रोपोड्स में नहीं पढ़ाए, हेमिकोडेट्स में नहीं पढ़ाए, आपने तीनों पढ़ रखे हैं और तीनों में ही नहीं पढ़ाए। तो इसका आंसर वहां से भी आपको क्लियर हो गया, साइक्लोस्टोमेटा। और अगर आपको एज सच जानना भी है तो अब मैंने आपको बता दिया कि जिनमें कोई बॉडी ऑर्गन नहीं होता, एक मुंह होता है जिसको वो सक करने के लिए यूज करते हैं, उनको हम बोलते हैं साइक्लोस्टोमेटा। मतलब आप ये समझो कि बस एक वर्टिब्रेट होगी, वर्टिब्रेट का मतलब एक जैसे सांप में होती है ना बैकबोन, बस एक ऐसी एक वर्टिब्रेट होगी और यहाँ होगा मुंह जिसको वो सक करने के लिए यूज करेंगे। आप देख सकते हो ये साइक्लोस्टोम ये साइक्लोस्टोमेटा है, बिल्कुल सीधे होते हैं, कोई बॉडी नहीं होती, कुछ नहीं होता, बस इनके पास एक माउथ होता है। तो ये साइक्लोस्टोमेटा हो गया। चलिए, identify the cell that is amoeboid in shape. हमारे बॉडी में ऐसा कौन सी सेल है, ऐसी कौन सी कोशिका है जो दिखने में एमीबा की तरह होती है? White blood cell. White blood cell की कोई शेप फिक्स नहीं होती। हमारी बॉडी में वाइट ब्लड सेल है जो एमीबा की तरह दिखते हैं।
अब अगले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो अगला क्वेश्चन हो गया आपका, Which group of animals has a body wall composed of both circular and longitudinal muscle fibers? जानवरों का कौन सा समूह है जो सर्कुलर भी होता है, मतलब सर्कुलर बॉडी वॉल्स भी होंगी और लंबाई में भी उसकी जो बॉडी होगी वो लंबाई में भी होगी। इसके अलावा उनकी जो स्किन होगी मॉइस्ट यानी नम स्किन होती है, cellular cuticle that is secreted by an epidermal epithelium. सुनिए, मॉइस्ट स्किन जो गीली स्किन होती है ना, वो नॉर्मली किन किन के पास होती है? एक तो रेप्टाइल्स जैसे फ्रॉग, ठीक है, वो ऑप्शन नहीं है, या अर्थवॉर्म। आपको अगर ये चैप्टर लर्न करना है, मैंने आपको चैप्टर में भी समझाया, सबसे बेस्ट तरीका है एग्जाम्पल्स लर्न करो। एग्जाम्पल सबसे बेस्ट लर्न अगर हो जाएंगे तो आपको अपने आप जानने की आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आपका जो इसमें आंसर होगा वो होगा आपका एनालिड, क्योंकि ये हम बात करते हैं अर्थवॉर्म की। ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स केचुए यानी अर्थवॉर्म के पास होती हैं। गोल बॉडी है, लंबी बॉडी है, स्किन मॉइस्ट होती है, नम स्किन होती है, तो अर्थवॉर्म, और अर्थवॉर्म आता है एनालिडा में। कैसे याद रखोगे? अर्थवॉर्म लेटा रहता है, लेडा रहता है, तो लेडा से याद रखोगे एनालिडा। और आप देख सकते हो ये आ गया, ये एनालिडा का ही पार्ट है। चलिए, What is the mode of adaptation done by aquatic plants and animals where the osmotic concentration of the body fluid changes with that of the ambient air and water osmotic concentration? जो पानी में रहने वाले पौधे होते हैं, जंतु होते हैं, प्लांट्स एनिमल्स होते हैं, उनके अंदर लिक्विड होता है। पानी में रह रहे हैं तो उनके बाहर भी लिक्विड है, यहाँ भी लिक्विड है। तो होता क्या है, अगर बाहर की कंसंट्रेशन में कुछ चेंज आया, बाहर की सांद्रता चेंज हुई, उन्हें अंदर की भी चेंज करनी पड़ती है, वो अपने आप को एडजस्ट करते हैं। तो इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है कंफर्मेशन या कंफर्म। माइग्रेट का मतलब तो एक जगह से दूसरी जगह जाना है, रेगुलेट का मतलब कंट्रोल करना है, सस्पेंड का मतलब दब जाना है, किसी चीज के अंदर दब जाना। पर वो क्या करते हैं, एडजस्ट करते हैं। एडजस्ट को बोलते हैं कंफर्म या संरूपण, इसी को अनुकूलन भी बोलते हैं। तो संरूपण या कंफर्म इसका करेक्ट आंसर है। In 1869 who named a new term oecology? ये जो टर्म है, ये जो शब्द है, ये किसने दिया? और इसका मतलब है study of the relationship of organisms with their own environment. जंतुओं का, जीव जंतुओं का उनके वातावरण से क्या लेना देना है, हमारा हमारे एनवायरनमेंट से क्या लेना देना है, हम अपने एनवायरनमेंट को कैसे बेनिफिट कर रहे हैं, हमारा एनवायरनमेंट हम, हमें कैसे बेनिफिट कर रहा है। हम अगर सांस ले रहे हैं, सांस छोड़ रहे हैं, एनवायरनमेंट से ही तो ले रहे हैं, तो वो उसको कैसे बेनिफिट कर रहा है, वो हमें कैसे बेनिफिट कर रहा है। ये चीज़ मैंने आपको पढ़ाई थी, चैप्टर था इकोलॉजी, पारिस्थितिकी।
राइट। इकोलॉजी का मतलब भी यही होता है, इसी चीज की पढ़ाई। तो इकोलॉजी को ही हम बोलते हैं ओइकोलॉजी। और ओइकोलॉजी का जो मतलब, दोनों का मतलब एक ही है, study of the relationship of organisms with the environment. एक तो क्वेश्चन यहाँ से आ गया कि ओइकोलॉजी या इकोलॉजी का मतलब क्या होता है। दूसरा, ये टर्म किसने दी? ये दी थी अर्नेस्ट हेकेल। अर्नेस्ट हेकेल ने दी थी, तो इसका आंसर हो गया अर्नेस्ट हेकेल। अर्नेस्ट हेकेल ने ये टर्म दी थी ओइकोलॉजी, जिसको इकोलॉजी भी कहा जाता है। Which day marks the founding of the World Health Organization WHO? विश्व स्वास्थ्य संगठन का स्थापना दिवस कब होता है? तो स्थापना दिवस होता है 7 अप्रैल को। तो 7 अप्रैल की आपको लर्न करना पड़ेगा, ऑल्दो ये मैं वन लाइनर्स में आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। तो वन जो आपका WHO है यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन है, उसका फाउंडिंग डे यानी उसकी स्थापना दिवस हुई थी 7 अप्रैल को। Which statement is not correct regarding the food chain? खाद्य श्रृंखला के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? पहली चीज तो मैं ये बता दूं खाद्य श्रृंखला होती क्या है। अगर मैं यहाँ लिख रही हूँ प्लांट्स यानी पौधे, पौधे को खाया डियर ने, ठीक है, और डियर को खाया लायन ने, तो इसको बोलते हैं फूड चेन। मतलब एक ऐसी श्रृंखला, एक ऐसी चेन जो ये दिखा देता है किसने किसको खाया, वो होती है फूड चेन। और जब आप फूड चेन लिखते हो ना, फूड चेन के बारे में पढ़ते हो, तो बता दूं सबसे ज्यादा एनर्जी इनके पास होगी, सबसे ज्यादा ऊर्जा इनके पास होगी, इसके पास आते आते थोड़ी कम हो जाएगी, इसके पास आते आते थोड़ी और कम हो जाएगी, क्योंकि फूड चेन में क्या होता है, जैसे जैसे आगे जाते हैं एनर्जी कम होती जाती है, ठीक है, क्योंकि इनके पास जो एनर्जी होंगी, जब इसको डियर खा लेगी तो डियर के पास जो एनर्जी जाएगी वो पहले से कम जाएगी। तो अब वो पूछना है कि कौन सी चीज़ गलत है। All the chains formed by nutritional relations are used to understand energy flow. जितनी भी चेन बनाओगे सबसे एनर्जी का फ्लो जानोगे, बिल्कुल ठीक है। In food chain energy level increases from lower trophic level to higher trophic level. वो बोल रहे हैं जो एनर्जी है वो बढ़ती है, एनर्जी बढ़ती नहीं है, घटती है, तो यही ऑप्शन इनकरेक्ट है। आगे भी पढ़ लीजिए, every component of food chain forms trophic level. Food chain का हर एक हिस्सा ट्रॉफिक लेवल बनाता है, घटक पोषी स्तर बनाता है, पोषी स्तर बोलते हैं, ट्रॉफिक लेवल यानी पोषी स्तर। ये पहला पोषी स्तर है, ये दूसरा पोषी स्तर है, ये तीसरा पोषी स्तर है। Inter relation between different food chains is known as food web. अगर आप अलग अलग रिलेशनशिप बना दो, जैसे अगर मैं एक बना के आपको दिखा भी देती हूँ, मान लो प्लांट थे, पौधे थे, इनको खाया डियर ने, डियर को खाया लायन ने, प्लांट को खाया रैट ने, चूहे ने, रैट को खाया पीकॉक ने, मोर ने, और पीकॉक को खाया लायन ने। तो अब यहाँ क्या हुआ, दो में रिलेशनशिप बता दी ना आपने। या फिर प्लांट को खाया डियर ने, डियर को खाया जैकाल ने, और जैकाल को खाया लायन ने। तो क्या हुआ, आपने अलग अलग फूड चेन, खाद्य श्रृंखलाओं में एक रिलेशनशिप बना दी, इसको बोलते हैं फूड वेब यानी खाद्य जाल, इसे हम खाद्य जाल बोलते हैं। तो ये भी बिल्कुल ठीक है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन यही था, B part. Which is a visible sign of severe iodine deficiency. अगर आयोडीन की कमी हो जाए तो क्या होता है? आयोडीन की कमी को हम बोलते हैं गोइटर। गोइटर नाम की बीमारी, जिसको हम डेली लाइफ में आपने बहुत सुना होगा थायराइड बोलते हैं, कहते हैं वेट बढ़ जाता है। तो नॉर्मली वो वेट असल में क्या होता है कि गला जो है वो थोड़ा सूज जाता है, गला फूला हुआ लगता है, ये सबसे बड़ा सिम्टम है थायराइड की पहचान का। तो swelling in the neck is the correct answer. Which vitamin are present in milk? Milk में, दूध में कौन से विटामिन होते हैं? ट्रिक्स की वीडियो में भी था, दूध को एक कंप्लीट फूड माना जाता था, पर अब नहीं मानते हैं क्योंकि दूध के अंदर विटामिन सी नहीं मिलता है, विटामिन सी नहीं मिलता, आयरन भी बहुत ना के बराबर मिलता है, तो ये दोनों चीजें नहीं मिलती। पर विटामिन पूछा तो कौन सा विटामिन नहीं मिलता दूध के अंदर? सी नहीं मिलता। तो इन्होंने बोला कौन कौन से विटामिन दूध में होते हैं, तो सी नहीं होता, इसमें भी सी है ये ऑप्शन खत्म, इसमें भी सी है ये ऑप्शन खत्म, इसमें भी सी है ये ऑप्शन खत्म। दूध में सारे विटामिन मिलते हैं, सी नहीं मिलता। तो ए बी एंड डी, ये इसका करेक्ट आंसर हो गया। Which structural layer surrounds the algal, fungal and plant cells? शैवाल की, कवक की, पादप कोशिकाओं की, प्लांट सेल को सबसे बाहर वाली लेयर जो होती है, जो उसको सराउंड करती है, वो कौन सी होती है? यही लेयर उसको स्ट्रेंथ देती है, उनको तन्य शक्ति प्रदान करती है और मैकेनिकल स्ट्रेंथ देती है, यानी यांत्रिक शक्ति भी देती है। सबसे बाहर वाली लेयर को क्या बोलते हैं? जो प्लांट सेल में मिलती है, समझा रखा है मैंने आपको, इसको बोलते हैं सेल वॉल, कोशिका भित्ति। लेकिन अगर यहाँ पे आता है एनिमल सेल, हमारे अंदर वॉल की जरूरत नहीं है, हमें प्रोटेक्शन की जरूरत नहीं है, हमारे पास होती है सेल मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली। तो खैर पौधों के पास क्या होती है? कोशिका, ये सेल वॉल यानी कोशिका भित्ति। तो ये इसका करेक्ट आंसर है। Which is a perennial carnivorous plant, कौन सा एक बारह मासी, बारह महीने रहता है, मांसाहारी पौधा है, सनड्यू फैमिली से बिलोंग करता है, सनड्यू कुल यानी सनड्यू फैमिली से बिलोंग करता है, जो शिकार को आकर्षित करता है, यानी जो प्रे होगा उसको अट्रैक्ट करेगा, and then traps insects and then breaks down with digestive enzymes. मतलब वो क्या करेगा, जो भी इंसेक्ट्स होंगे उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, उन पे केमिकल छोड़ेगा, उनको मार देगा। वो कौन सा है? तो आपने बहुत सारे पढ़ रखे हैं, इनमें से जो आपने पढ़ ही रखा होगा जब आप छोटे होंगे वो है वीनस फ्लाई ट्रैप। फ्लाई को ट्रैप करता है, वीनस फ्लाई ट्रैप वही पौधा है। इसमें से जो आपको नई चीज पता लगी, इसकी फैमिली सनड्यू फैमिली, ये आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, which of the following statements is correct about mitochondria. Mitochondria जिसको energy house, power house of the cell बोलते हैं।
Power house of the cell यही बोलते थे। पावर हाउस को क्या बोलते हैं? ऊर्जा घर बोला जाता है, शक्ति का स्रोत माना जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। दो सतह होती हैं इसकी, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट उसके लिए सही है, मतलब बाकी गलत होंगी। सबसे पहला, mitochondria without outer membrane is called mitoplast, बिल्कुल ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया में दो सतह होती हैं, अगर बाहर वाली सतह हटा दोगे तो उसको माइटोकॉन्ड्रिया नहीं बोला जाता, माइटोप्लास्ट कहा जाता है। ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ मैं आपको बायोलॉजी की क्लासेस में। एनीवेज, आप सेकंड ऑप्शन देखो, mitochondria is present in all living cells, गलत। माइटोकॉन्ड्रिया सब में प्रेजेंट नहीं होता। फॉर एग्जांपल हमारे रेड ब्लड सेल्स में प्रेजेंट नहीं होता, लाल रक्त की कोशिकाओं में प्रेजेंट नहीं होता, तो ये गलत है। It is present only in bacteria, गलत, हमारी बॉडी में प्रेजेंट रहता है, रेड ब्लड सेल्स में ही तो नहीं मिलता, और जगह तो मिलता है। अगला, it is not bound by any membrane, ये भी गलत है। It is bounded by two membranes, दो मेम्ब्रेन्स होती हैं इसकी, तो option A is the correct answer. Next question की अगर हम बात करें, 2019 में डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग कौन सी बीमारी ऐसी थी जो सातवीं सबसे आ, मतलब सा, सातवें नंबर पे थी जिसने डेथ कॉज की है? ये मैं बता चुकी हूँ, ये है अल्जाइमर डिसीज। ये ब्रेन से रिलेटेड डिसीज होती है और ये माना जाता है, इसके अंदर क्या है कि इंसान भूलने लगता है, उसका दिमाग काम करना बंद हो जाता है। अगर घर से निकलेगा किसी काम के लिए उसको ये याद नहीं रहेगा वो किस काम के लिए निकला। तो अल्जाइमर डिसीज है, ब्रेन से रिलेटेड डिसीज है, ब्रेन काम करना बंद कर देता है, ज़्यादा दिन तक इंसान जिंदा नहीं रहता। और डब्ल्यू एच ओ ने 2019 में बताया था कि सातवें नंबर पे ऐसी बीमारी है जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा डेथ हुई है, तो इसका आंसर है अल्जाइमर डिसीज। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इन सेल बायोलॉजी यानी कोशिका जीव विज्ञान में लार्ज डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनेल, एक दो लेयर का मेम्ब्रेन होता है यानी दो झिल्लियां होंगी। ओके, दो झिल्लियां किस किस के पास होती है मैं बताती हूँ, तीन जनों के पास होती हैं। सबसे पहला है न्यूक्लियस जिसको आप केंद्रक बोलते हो। अगला है माइटोकॉन्ड्रिया, अभी आपने पढ़ा भी था। फिर आते हैं आपके प्लास्टिड्स। ये तीन हैं जिनके पास दो मेम्ब्रेन होती हैं, दो झिल्लियां होती हैं। तो अभी आपके पास इन तीनों में से आंसर निकलेगा, कोई सा भी जो निकलेगा। आगे इन्होंने बोला सेंट्रल यूनिट है सेल की, यहीं से आंसर खत्म, क्वेश्चन खत्म हो गया। सेल की केंद्रक इकाई कौन सी होती है? बिल्कुल जो मेन सेंटर होता है वो है आपका न्यूक्लियस। न्यूक्लियस ब्रेन का काम करता है, तो ब्रेन इसका जो आपका है आंसर वो हो जाएगा न्यूक्लियस। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मैच करना है, एक तरफ है आपके विटामिन्स और एक तरफ है उनके स्रोत कि कहाँ से कौन सी चीज़ कहाँ से मिलेगी। तो सबसे पहले बात करते हैं विटामिन ए की। विटामिन ए जो है आपका, जिसका नाम होता है रेटिनोल, विटामिन ए को रटना था रेटिनोल, तो विटामिन ए आपका मिलता है कैरेट, मैंगो, पपाया, बिल्कुल ठीक है। विटामिन ए आपका गाजर, आम और पपीते से ही मिलता है। विटामिन बी, बी मैंने याद रख रखा है, बी आपको मिलेगा ब्रेड से, वो भी बी से शुरू हो रही है, तो ब्रेड से मिलेगा और आपके नट्स से मिलेगा, यानी आपके मेवे से मिलेगा, ये बिल्कुल ठीक है। तो ए का आंसर फर्स्ट ही है, बी का आंसर सेकंड ही है। थर्ड की बात करूँ, सी, सी होता है एस्कॉर्बिक एसिड, खट्टी चीज़ों में जितनी मिलेगा सी मिलेगा। तो आप देख सकते हो citrus fruits, red and green pepper, C third point से ही मिलेगा। नॉर्मली ऐसा करते हैं, जैसे चार ऑप्शन है, आपको अगर मान लो कोई नहीं आता तो आप ये ढूंढो कौन सा आता है, उससे मैच करो। जैसे अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे सी, सबसे पहले मैं सी ढूंढती हूँ, खट्टी चीज़ों में होता है, तो थर्ड का सी होना चाहिए। लेकिन आप देखो थर्ड का ए में, यानी ये ऑप्शन खत्म, थर्ड का यहाँ डी है, ये ऑप्शन खत्म, ये दोनों बचे हैं। अब इनमें से मैं क्या देखती हूँ, थर्ड का सी है, फोर्थ का डी है, यानी सिर्फ फर्स्ट और सेकंड में मुझे पहचान करनी है। तो फर्स्ट और सेकंड की पहचान मैंने अभी आपको बताई दी। तो फर्स्ट का ए है, सेकंड का बी है, थर्ड का सी है, सिट्रस फ्रूट्स। विटामिन डी जो मिलता है वो मिलता है एग योक में, यानी अंडे की जर्दी में, और सोया प्रोडक्ट्स में, प्रोटीन्स वाली जितनी चीज़ें होती हैं उनमें आपका विटामिन डी मिलेगा। How is food stored in brown algae? भूरे शैवाल में भोजन का भंडारण किस रूप में होता है? मैंने आपको याद कराया हुआ है ये बायोलॉजी की क्लास में कि जो ब्राउन एल्गेई होती है ये होती कैसी है, मैं ये भी बता दूं। ब्राउन एल्गेई को हर चीज़ ना मुश्किल करने की आदत है। भूरा रंग कैसे बनता है आपको पता है ना, ब्राउन रंग कैसे बनता है, रेड और ग्रीन को मिलाओगे तो ब्राउन बनेगा। तो ब्राउन रंग को बनाना बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। तो ये अपना खाना भी, जो भूरी शैवाल होती है, अपना खाना भी कॉम्प्लेक्स बना के रखती है, और इसका मन करेगा तो ये मनाएगी। ये मैंने आपको उसमें भी समझाया था जब बायो की क्लास में समझाई थी ये चीज़ कि ये ब्राउन कलर की जो है कॉम्प्लिकेटेड, मतलब इसका मन होगा तो बनाएगी, तो यहाँ से आएगा मैनिटोल। ये अपना खाना कॉम्प्लेक्स फॉर्म में बनाएगी, जटिल फॉर्म में बनाएगी, और खाने का नाम होगा मैनिटोल। तो हम देखते हैं in the form of glucose नहीं है, in the form of complex carbohydrates that may be in the form of laminarin और मैनिटोल। लेमिनेरिन और मैनिटोल एक ही के नाम है, तो यही इसका आंसर है। बाकी ऑप्शन भी देख लो, कॉम्प्लेक्स लिपिड्स, ऑयल ड्रॉपलेट्स नहीं, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स की फॉर्म में ही बनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, a balanced diet takes care of all the following aspects except one. एक संतुलित आहार इनमें से सब कुछ करता है, एक चीज नहीं करता। Includes a variety of food items, बिल्कुल ठीक है, खाना बहुत सारा होगा, अलग अलग आइटम्स होंगे। Meets RDA of all nutrients, सभी पोषक तत्व की आरडीए जो लिमिट होती है, कौन सी चीज कितनी होनी चाहिए वो उसको भी रीच करेगा। Includes nutrients in correct proportions, पोषक तत्व भी सब कुछ सभी बिल्कुल सही क्वांटिटी में होंगे। Promotes a healthy mind, healthy mind को प्रमोट नहीं करेगा, हेल्दी बॉडी को प्रमोट करेगा। दिमाग अगर हेल्दी है वो आपके खुद की सोच पे है, तो हेल्दी माइंड को प्रमोट नहीं करता, तो it is the correct answer.
In animal cells which membrane bound cell organelles are generally smaller? कौन सी चीज़ें हैं जो जनरली छोटी होती हैं और वेस्ट प्रोडक्ट को अलग करती हैं? तो पहली बात तो यह है कि प्लांट एनिमल सेल बड़ा होता है, प्लांट सेल छोटा होता है। एनिमल सेल के अंदर एक ही चीज़ छोटी होती है प्लांट सेल के कंपैरिजन में, वो होते हैं वैक्यूल्स, रिक्तिकाएं, क्योंकि वैक्यूल्स क्या करते हैं, वेस्ट को स्टोर करने के काम आते हैं। अब हमारे पास तो वेस्ट को स्टोर करने की कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि हमारा जो वेस्ट होता है हम हाथों हाथ निकाल देते हैं, तो वेस्ट को स्टोर इस तरीके से लर्न कर सकते हो। तो वेस्ट को स्टोर करना कौन काम करता है वेस्ट को अलग अलग करने का, वैक्यूल्स। तो वैक्यूल्स देखो, प्लास्टिड्स हमारे अंदर होते ही नहीं है। गोल्गी बॉडीज को गुरुजी हमने याद किया था, इनका वेस्ट का कोई काम नहीं है। साइटोसोल क्या था, साइटोसोल लिक्विड का नाम है, जो साइटोप्लाज्म का लिक्विड होता है, ये किसी का काम नहीं है। तो वैक्यूल्स ही हैं जो छोटे होते हैं, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। Metabolic reactions in our body are carried out by, हमारे शरीर में उपापचयी अभिक्रियाएं किसके द्वारा की जाती हैं? दो चीजें होती हैं, दो तरीके की रिएक्शंस होती हैं, एक तो मेटाबॉलिक और एक कैटाबॉलिक। मेटाबॉलिक जिनमें कुछ बनेगा, कैटाबॉलिक जिनमें कुछ खत्म होगा। तो मेटाबॉलिक जिनमें कुछ बनेगा वो कौन बनाते हैं, हमारी बॉडी में वो हेल्प करते हैं प्रोटीन्स। जितने भी जिम वगैरह जाते हैं उनको पता है प्रोटीन्स कितने हेल्पफुल रहते हैं, तो प्रोटीन्स ही हैं तो आपकी बॉडी में आपको स्ट्रेंथ देते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, प्रोटीन्स हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, which ecologist research provided revolutionary new insights into how energy and nutrients move through the ecosystem. पारिस्थितिक तंत्र के माध्यम से ऊर्जा और पोषक तत्व कैसे प्रवाहित होते हैं। जो इकोलॉजी है, पारिस्थितिक तंत्र है, उसमें एनर्जी कैसे जाएगी आगे आगे, एक के बाद एक ऑर्गेनिज्म में, और एनर्जी के साथ साथ फूड कैसे जाएगा, न्यूट्रिएंट्स कैसे जाएंगे, वो कौन से साइंटिस्ट ने बताया था। मैंने आपको इसका आंसर वन वन लाइनर्स में याद कराया था कि हम ये देखते हैं कि लाइन में जब एक ऑर्गेनिज्म दूसरे को खा रहा है, दूसरा तीसरे को खा रहा है, तो लाइन में जाते हुए एनर्जी कैसे कैसे ट्रांसफ़र होती है, न्यूट्रिएंट्स कैसे कैसे ट्रांसफ़र होते हैं, ये किसने बताया था, लाइन मैन ने ही बताया था। लाइन में थे तो लाइन मैन ने बताया, तो लाइन मैन से आप याद रखोगे लिंडमैन। तो आपका जो था वो था रेमंड एल लिंडमैन, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। Identify the component that is unique only to prokaryotes. इनमें से कौन सी ऐसी चीज़ है जो सिर्फ प्रोकैरियोट्स में मिलेगी? प्रोकैरियोट्स कौन से थे? जो पुराने सेल थे, बहुत पुराने सेल थे। तो आपको कोई ऐसी चीज ढूंढनी है जो आपने नए वाले सेल में नहीं पढ़ी। क्रोमोसोम्स हमारे अंदर में मिलते हैं, ऑप्शन खत्म। न्यूक्लियस हमारे अंदर मिलता है, ऑप्शन खत्म। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस के चारों तरफ की झिल्ली हमारे में मिलती है, ऑप्शन खत्म। तो आंसर क्या बचा? मेसोसोम। मीजोसोम्स वो होते हैं जो सिर्फ प्रोकैरियोट में मिलते हैं। मैं दिखा भी देती हूँ आपको होते कैसे हैं। ये एक प्रोकैरियोटिक सेल है बैक्टीरिया का। तो जो ये कोशिका भित्ति होती है ना, सेल वॉल जो होती है, सेल मेम्ब्रेन जो होती है, यहाँ से कनेक्ट होते हैं। ये आप देख सकते हो, ये जो बने हुए हैं ना, ये वाला स्ट्रक्चर, इसको बोलते हैं मीजोसोम्स, जो सिर्फ किसके अंदर होगा, प्रोकैरियोट्स में होगा, पुराने सेल्स में होगा।
Identify the plant that shows adaptation through leaves that are reduced to spines. इनमें से वो कौन सा पौधा है जो अपने पत्तियों को, अपने लीव्स को स्पाइंस, कांटों के रूप में कन्वर्ट कर लेता है? ये भी मैंने आपको वन लाइनर्स में बता रखा है। मिमोसा छुई मुई में कोई पौधे नहीं होते, रोज में कांटे होते हैं पर पत्तियां भी होती हैं। इसमें पूछ रखा है किसने अपने पत्तियों को कांटों में चेंज कर लिया। हिबिस्कस, गुड़हल के पौधे में भी पत्तियां होती हैं, तो क्या आंसर बचा है? ओपंटिया यानी नागफनी। आप देख सकते हो इसके अंदर ऐसे कांटे होते हैं, तो ये कांटे किसका रूप है, किसका बदला हुआ रूप है? स्पाइंस जो है किसका कन्वर्टेड फॉर्म है? ये है आपकी लीव्स का converted form. Which phylum of the kingdom Animalia, यानी प्राणी जगत, एनिमल्स वाले ग्रुप पे कौन सा ऐसा क्लास है जिसमें हाइड्रा, अडेमशिया, फाइलेशिया, कोरल्स आते हैं? देखो मैंने याद कराया था क्लास में हाइड्रा, हाइड्रा को आप बड़े आराम से याद कर सकते हो। अगर किसी को आपको कहना हो ना कि किसी के पास दिमाग नहीं है, तो आपसे कोई कुछ उसको गलत वर्ड यूज करने की जरूरत नहीं है, Science पे आ जाओ, आप हाइड्रा बोलो। हाइड्रा इकलौता ऐसा जानवर होता है जिसके पास दिमाग नहीं होता, ठीक है। तो हाइड्रा के पास दिमाग नहीं है, अगर उसको पढ़ना है तो उसको क्या करना पड़ेगा? कॉन्सेंट्रेट। कॉन्सेंट्रेट से याद रखोगे कोइलेंट्रेट। तो कोइलेंट्रेट कैटेगरी में आता है हाइड्रा। तो आपके ये हाइड्रा से मुझे पता लग गया कि हाइड्रा, कोरल, ये सब किस में हो गए? आपके कोइलेंट्रेट्स में हो गए। Identify the component found only in a eukaryotic cell. ऐसा कौन सा हिस्सा है जो सिर्फ यूकैरियोटिक में मिलेगा? साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य, ये तो पुराने वालों में भी था, नए वालों में भी था, खत्म। राइबोसोम्स पुराने वालों में भी था, नए वालों में भी था। उनको एनर्जी कहाँ से मिल रही थी? प्रोटीन कहाँ से मिल रहा था पुराने वालों को? राइबोसोम से तो मिल रहा था। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन यानी केंद्रक झिल्ली, पुराने वालों में न्यूक्लियस नहीं मिलता, केंद्रक नहीं मिलता, केंद्रक नहीं मिलता तो उनके बाहर झिल्ली भी नहीं मिलेगी। जो प्रोकैरियोट्स होते हैं, मैं आपको ये बता देती हूँ, जो पुराने वाले सेल होते हैं, ये अगर सेल है तो न्यूक्लियस हमारी बॉडी में क्या होगा, एक इसके अंदर ऐसे न्यूक्लियस की जगह होगी, एक कवरिंग होगी, उसके अंदर न्यूक्लियस होगा, इसको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं। पुराने वालों के अंदर क्या होगा, पुराने वालों के अंदर न्यूक्लियस ऐसे फैला हुआ होगा, केंद्रक नहीं होगा, केंद्रक के अंदर जो केमिकल्स हैं ऐसे फैले हुए होते हैं और इनको बोलते हैं न्यूक्लियोइड। तो जब न्यूक्लियस होता ही नहीं है तो उसकी झिल्ली भी नहीं होगी, तो इसका आंसर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ही है। Who shared the Nobel Prize in Physiology और Medicine 2005 with Brainy J Marshall? Marshall के साथ किसने अपना प्राइज शेयर किया था? क्योंकि उन्होंने एक बैक्टीरिया की खोज की थी।
हेलिकोबैक्टर पाई, पाइलोरी बैक्टीरियम। और ये बैक्टीरिया वही बैक्टीरिया है जो अल्सर हो जाती है जब पेट में, या मतलब पेप्टिक अल्सर्स हो गई और आपकी गैस्ट्राइटिस हो गया। गैस्ट्राइटिस में क्या होता है कि जो पेट की दीवारें होती हैं सूज जाती हैं और कुछ खा नहीं पाते हो, बहुत दिक्कत होती है। तो ये इस बैक्टीरिया का खोज किया और ये बैक्टीरिया इन सब में इसका रोल होता है अल्सर वगैरह फॉर्मेशन में। तो किसने आ, किस किसने आपको खोज की थी? दो जने थे, एक तो मार्शल, ये मैंने आपको वन लाइनर्स में समझाया था कि अगर ऐसा होता है अल्सर वगैरह होती है तो आपको वार्निंग मिलनी चाहिए, तो वार्निंग से याद रखोगे वॉरन। तो वॉर्न और वार्निंग देता सबसे अच्छा कौन है? जो मिलिट्री में लोग होते हैं, मार्शल जो लोग होते हैं। तो मार्शल और वॉरन दो लोग थे जिन्होंने इस बैक्टीरिया के बारे में आ, बताया था, इसकी खोज की थी, इसके इन्वेंशन की थी और बताया, डिस्कवरी की थी और ये बताया था कि इनका क्या रोल है अल्सर में। तो आपका आ जाएगा J Robin Warren is the correct answer. What is the common name of Parthenium hysterophorus? Parthenium hysterophorus कौन सी घास का नाम है? चार हैं, lawn grass, horse grass, carrot grass, lemon grass. तो पार्थेनम हिस्ट्रोफोरम, ये आप हिस्ट्रोफोरस, ये है कैरेट ग्रास का नेम। कैसे याद रखोगे? हिस्ट्रोफोरस में हिस्ट्री आ रहा है और हिस्ट्री से मतलब जो आप सब्जी खाते आ रहे हो वो है कैरेट यानी गाजर, तो carrot grass. What is a way in which adaptation does not take place? हमारी बॉडी में अनुकूलन कैसे नहीं होता? मतलब अगर हम कोई चीज़ ले रहे हैं, कुछ अडेप्ट कर रहे हैं, हम बिहेवियर अपना अडेप्ट कर सकते हैं कि हाँ ठीक है, यहाँ तेज़ नहीं बोलना, यहाँ कम बोलना है। हम इमोशनल इमोशनल रूप से हम कभी अडेप्ट नहीं कर सकते। हमारे जो इमोशंस होंगे, जैसे हम स्टार्टिंग से होंगे हम वैसे ही रहते हैं। कोई नेगेटिव चेंज है, हमारा नेगेटिव चीज़ है बिहेवियर में तो हम उसको चेंज कर लेंगे, लेकिन वो इमोशनली हम कैसे हैं, इमोशनल जो एस्पेक्ट होता है वो हमारे कंट्रोल में नहीं होता, तो हम इमोशनली कभी भी अपने आप को अडेप्ट नहीं कर सकते। मॉर्फोलॉजिकल, हाँ रूपात्मक कि हम कैसे दिख रहे हैं हम उसको चेंज कर सकते हैं। फिजियोलॉजिकल, शरीर के रूप से जिम जाते हैं या हम अपनी बॉडी को चेंज कर सकते हैं, बिहेवियर में चेंज ला सकते हैं, पर इमोशनली हम कभी चेंज नहीं ला सकते। What kind of adaptation is seen in bacteria? Bacteria में कौन सी अनुकूलन देखा जाता है? बैक्टीरिया अपने आप को कैसे अडेप्ट करते हैं? जब वो अलग अलग स्पोर्स बनाते हैं, अगर वो छेद बना रहे हैं अपनी बॉडी के अंदर तो कौन से आपके, कौन सा आपका अडेप्टेशन कर रहे हैं? तो इसका आंसर होगा आपका कंफर्म, यही सेम यही चीज़, क्योंकि जब स्पोर्स बनते हैं ना, देखो जो स्पोर्स बनते हैं, जो आपके बीजाणु बनते हैं, स्पोर्स जो बनते हैं, ये बनते हैं पानी वाले पौधों में, एक्वेटिक पौधों में, ठीक है, जो पानी में रहते हैं उनमें। और पानी वाले अपने आप को कैसे बॉडी कैसे एडजस्ट कर रहे थे, अभी बताया था कन्फर्मेशन, जिसको संरूपण या फिर अनुकूलन बोलते हैं, तो इसका आंसर कंफर्मेशन होगा। बाकी तीनों बता चुकी हूँ, सस्पेंड, रेगुलेट और माइग्रेट, तो बस लैंग्वेज चेंज हुई, क्वेश्चन सेम ही है।
Which of the following techniques can be used to separate impurities in milk? दूध में जो अशुद्धियां हैं उनको हटाने के लिए कौन सी टेक्निक का इस्तेमाल करते हो? देखो जो दूध में अशुद्धियां होती हैं वो बहुत छोटे लेवल की अशुद्धियां होती हैं, और जब किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा छोटे लेवल की अशुद्धियां हों तो हम उसको अलग करते हैं क्रोमेटोग्राफी। ये केमिस्ट्री में भी मैंने आपको समझाया है जब टेक्निक समझाई थी सारी की सारी क्लास में, तो क्रोमेटोग्राफी हम यूज़ करते हैं। और कौन सी क्रोमेटोग्राफी का यूज़ करते हैं? कॉलम क्रोमेटोग्राफी, स्तंभ क्रोमेटोग्राफी का इस्तेमाल करते हैं। तो ये है जब किसी चीज़ में इम्प्योरिटीज़ को हटानी हो, अशुद्धियों को हटाना हो। और बाकी जो तीन मेथड है ये आपने पढ़े भी नहीं है। किसी भी चीज़ का शुद्धिकरण करने के लिए ये तीनों मेथड पढ़ाए ही नहीं है, पढ़े ही नहीं है। तो ऑब्वियसली आंसर क्या होगा? Column chromatography. The bodies of the animals of phylum Platyhelminthes, जो प्लेटीहेलमिन्थ्स होते हैं उनकी जो बॉडी होगी वो किस लेवल का ऑर्गेनाइजेशन, किस लेवल का संगठन दिखाती है। मतलब अगर आपको पढ़नी होगी, फॉर एग्जांपल हमारी बॉडी की अगर हम बात करें तो अगर आपको पढ़ना होगा पहले आप जाओगे किसको पढ़ रहे हो, यानी ऑर्गन। हमारी बॉडी में जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो संगठन है, पहले आप ऑर्गन पे जाओगे, फिर उस ऑर्गन के अंदर टिश्यूज पे जाओगे, उत्तक पे जाओगे, फिर उसकी सेल्स पे जाओगे, कोशिका पे जाओगे। तो सबसे पहले ऑर्गन पढ़ने पड़ेंगे। तो प्लेटीहेलमिन्थ्स की कैसी बॉडी होती है? प्लेटीहेलमिन्थ्स की भी होती है ऑर्गन टिश्यू, यानी आपको अगर उनमें पढ़ना होगा तो पहले तो ऑर्गन पढ़ना पड़ेगा, अंग पढ़ना पड़ेगा, या आप सीधा टिश्यू भी पढ़ सकते हो, उत्तक भी पढ़ सकते हो। तो प्लेटीहेलमिन्थ्स का जो होगा वो होगा ये टिश्यू ऑर्गन ऑर्गेनाइजेशन। अच्छा, या तो प्लेटीहेलमिन्थ्स के बारे में आता है या फिर आता है प्रोटोजोआ। ठीक है, प्रोटोजोआ मतलब ये समझ लो कि बहुत पुराने ऑर्गेनिजम्स होते हैं, तो इनके अंदर तो ऑर्गन छोड़ ही दो, इनके अंदर कुछ नहीं मिलता, इनके अंदर तो सीधा सेल भी नहीं मिलता, इनके अंदर सेल भी नहीं मिलता, कोशिका भी नहीं मिलती, इनके अंदर सेल का ये चीज भी पढ़ सकते हो आप। क्या बोल रहे थे सेल के अंदर के लिक्विड को? प्रोटोप्लाज्म बोल रहे थे, जीव द्रव्य बोल रहे थे, कोशिका द्रव्य, हाँ जीव द्रव्य बोल रहे थे। तो अगर आपका आता है प्रोटोजोआ तो आपके उनके अंदर कौन सी ऑर्गेनाइजेशन होगी, कौन सा संगठन होगा? प्रोटोप्लाज्मिक संगठन होगा। ठीक है, तो फटाफट से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Find the odd one out with respect to animals response to abiotic factors. अजैविक कारकों के प्रति जंतुओं की प्रतिक्रिया के संबंध में असंगत का चयन कीजिए। मतलब उनका जो रेस्पॉन्स होता है, इनमें से क्या चीज रेस्पॉन्स नहीं हो सकती अबायोटिक फैक्टर्स के लिए, मतलब जो चीज जिंदा है ही नहीं उनके लिए। माइग्रेट, बिल्कुल वो हिल सकते हैं, हवा आई, ठंड आ रही है तो वो एक जगह से दूसरी जगह तक जा सकते हैं। कंफर्म, अपने आप को चेंज कर सकते हैं। रिप्रोड्यूस, प्रजनन नहीं कर सकते, अगर कोई चीज़ जिंदा है ही नहीं तो उसके रिस्पॉन्स में प्रजनन नहीं हो सकता, रिप्रोडक्शन नहीं हो सकता, तो इसका आंसर रिप्रोडक्शन है।
Which is the major microtubule organizing center in eukaryotic cells involved in various cellular processes including sensory reception, locomotion and embryogenesis. पूरे क्वेश्चन का मतलब अगर आपको समझ नहीं आया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे भी समझ नहीं आया था। क्वेश्चन क्या है ये सुन लो। मेजर सेंटर कौन सा है, सबसे बड़ा सेंटर कौन सा है एक यूकैरियोटिक सेल में? नए यूकैरियोटिक होते हैं नए वाले सेल में। यूकैरियोटिक कोशिकाओं में संवेदी ग्राही संचलन और भ्रूण जनन सहित विभिन्न कोशिकीय प्रक्रियाओं में शामिल होने वाले प्रमुख कौन सा केंद्र है जो किस किस में हेल्प कर रहा है? एक तो कर रहा है सेल्यूलर प्रोसेसेस में, सेल में होने वाली, कोशिकाओं में होने वाली जितनी भी क्रियाएं हैं उनमें। पहली चीज तो यह है कि सेल के अंदर जितनी चीजें होंगी वो सारी की सारी हेल्प करेंगी इनमें। एक घर में जितने जने हैं, घर में कुछ हो रहा हो वो सब कुछ हेल्प करेंगे ना। तो सेल में रहने वाले, कोशिका में रहने वाले सारे ऑर्गेनल, सारे कोशिकांग क्या करेंगे, कोशिका में होने वाली प्रोसेसेस, सेल में होने वाली प्रोसेसेस में हेल्प करेंगे। तो ये सब कुछ करते हैं, इससे आंसर नहीं पता लगेगा कैसे भी। दूसरा सेंसरी रिसेप्शन। सेंसरी शब्द आता है जब आपको इंफॉर्मेशन रिसीव करनी हो। तो सेल में जितनी चीज़ें होती हैं सब इंफॉर्मेशन रिसीव करती हैं सारी की सारी, क्योंकि लाइसोसोम्स है मान लो, तो वो वेस्ट को रिसेप्ट रिसेप्ट करेंगे कि कहाँ वेस्ट पड़ा है, मुझे वहीं जाके काम करना है। माइटोकॉन्ड्रिया है वो फूड को रिसेप्ट करेगा कि कहाँ खाना है, मुझे एनर्जी निकालनी है। तो सेंसरी रिसेप्शन सारे करेंगे। तीसरा लोकोमोशन यानी चलना फिरना, सारे अपनी चीज़ें अंदर से बाहर, बाहर से अंदर भेजते रहते हैं, सब करेंगे, तो इससे आंसर नहीं पता लगेगा। फोर्थ है आपका एम्ब्रियोजेनेसिस, इससे पता लगेगा आंसर, क्योंकि आपका जो सेल था, जो कोशिका वाला चैप्टर था, अगर आपको याद हो, एक टॉपिक, सबसे छोटा टॉपिक पढ़ाया था मैंने, वो था सेंट्रोसोम। और इसमें सिर्फ एक ही लाइन पढ़ाई थी कि सेंट्रोसोम के बारे में इतना कुछ नहीं पढ़ना, बस इतना जान लो कि जब भी प्रजनन होगा, रिप्रोडक्शन होगा, एम्ब्रियो बनेगा, भ्रूण बनेगा, तब ये काम में आते हैं। तो ये सारे बाकी सब चीज में हेल्प करेंगे। तो आंसर इसका क्या हो गया, सेंट्रोसोम, क्योंकि भ्रूण बनाने में जो हेल्प करेगा वो कौन करेगा, सिर्फ सेंट्रोसोम ही है जो आपके हेल्प करते हैं। तो इसका आंसर सेंट्रोसोम है। Which phylum of the plant kingdom consists of vascular plants, leaves known as fronds, roots and sometimes true stems and entire trunks in tree ferns? कौन सा फाइलम है, कौन सा संघ है जिसमें ऐसे पौधे आएंगे जिनमें वेस्कुलर प्लांट्स होंगे, यानी पानी, खाना एक जगह से दूसरी जगह तक आराम से चला जाएगा। इसके अलावा जड़ें भी होंगी, तने भी होंगे, पूरे पूरे ट्रंक भी होंगे। ट्रंक का मतलब समझ गए ना, वो जो तना होता है पूरा, वो भी हो सकता है। मुझे यहाँ से कुछ नहीं पता लगा, मुझे पता लगा ये फर्न्स से। फर्न्स किस में आते हैं? फर्न्स आते हैं टेरिडोफाइट्स। टेरिडोफाइट्स के अंदर आते हैं फर्न्स। आप एक बार चेक कर लीजिएगा, मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि फर्न्स मैंने प्लेटी हेलमिन्थ्स में बताया पहले, पर प्लेटी हेलमिन्थ्स में नहीं है, वो टेरिडोफाइट्स में ही है। तो शायद ऐसा हो सकता है कि मैं कंफ्यूज हो गई हूँ। आई थिंक कहीं ना कहीं फर्न्स आया है जहाँ मैंने पिक्चर डाल रखी है उसकी। Let me check.
नहीं, वो फ्यूनेरिया की थी, कहीं नहीं डाल रखी, पर फिर भी आप सुन लीजिए, कंफ्यूज मत होइएगा। जो आपके फर्न्स आते हैं वो आते हैं टेरिडोफाइट्स में। कैसे याद रखोगे? फर्न्स को याद रखोगे फन से। एक मिनट मैं निकाल भी लेती हूँ क्वेश्चन ही। फर्न्स, ठीक है, इसको याद रखोगे फन से, और मजा आता है किसमें? लाइट में, फाइट में, लड़ाई में, फाइट में। तो फाइट से याद रखो टेरिडोफाइट, फाइट वर्ड आ रहा है ना, तो टेरिडोफाइट्स, फर्न्स आते हैं टेरिडोफाइट्स में, तो ये आपको दिमाग में रहेगा। Which cycle shows the movement of water? पानी का चक्र कौन सा है बेसिकली? चार ऑप्शन है, जियोलॉजिकल यानी अर्थ के बारे में, नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बारे में, कार्बन कार्बन के बारे में, तो आंसर होगा इसका हाइड्रोलॉजिकल साइकिल। बहुत इजी क्वेश्चन था। Which unicellular organism acquires food by a process? कौन सा एक कोशिकीय जीव है जो अपना खाना कैसे लेता है? एक प्रोसेस से, जिसमें क्या होता है? Cells absorb external material by engulfing it with cell membrane. यानी जो कोशिका है, खाना आया बाहर से, तो कोशिका क्या करेगी, सेल क्या करेगा, उस खाने को निगल लेगा अपनी सेल मेम्ब्रेन की मदद से। ये सेल मेम्ब्रेन है, यानी ये सेल था, ये कोई खाना आया तो ये खाने को कैसे लेगा, ये खाने को लेगा अपनी सेल मेम्ब्रेन को, कोशिका झिल्ली को इसके चारों तरफ ले जाएगा, इसको निगल लेगा। तो ये मेथड करता है एमीबा, और इस तरीके से खाना खाने को हम बोलते हैं फैगोसाइटोसिस। ये एक्स्ट्रा मैंने बता दिया। फैगोसाइटोसिस उस प्रक्रिया का नाम है जिसकी मदद से एमीबा अपना खाना खाता है अपनी सेल मेम्ब्रेन कोशिका झिल्ली की मदद से, फैगोसाइटोसिस। और एक और भी बुलाते हैं इसको एंडोसाइटोसिस। लेकिन एंडोसाइटोसिस प्रॉपर वर्ड नहीं है, क्योंकि एंडोसाइ एंडो का मतलब होता है अंदर, साइटोसिस का मतलब होता है सेल। तो सेल के अंदर अगर कभी भी कुछ भी जाएगा तो उसे एंडोसाइटोसिस बोलेंगे। जैसे खाना अंदर जा रहा है तो एंडोसाइटोसिस बोलेंगे, लेकिन अगर ये एमीबा करे और खाना ही अंदर जाए तो इसको हम फैगोसाइटोसिस बोलते हैं। फैगो मतलब फूड, फूड जा रहा है सेल के अंदर। तो यहाँ से आपको दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा पता लग गए। DDT adversely affects our environment, why? DDT जो है ये एक पेस्टिसाइड की फॉर्म में हम यूज़ करते थे, कीटनाशक की तरह यूज़ करते थे, गवर्नमेंट बैन कर चुकी है, अब हम यूज़ नहीं करते क्योंकि इसके फ़ायदे से ज़्यादा नुकसान थे। डीडीटी से क्या हो रहा था कि कीड़े कौन कौन से मर रहे थे, जो हमारे लिए यूज़फुल है वो भी कीड़े मर रहे थे, जैसे हनी बीज, यानी जो आपकी आ, It can allow growth, नहीं ग्रोथ तो नहीं कर रहा था। It can kill harmful insects, harmful insects को मारेगा तो हमारे लिए तो फायदेमंद है ना, यहाँ पे तो नेगेटिव पॉइंट पूछ रखा है। It can kill beneficial insects like honey bees, ये मधुमक्खियां जैसे लाभकारी कीड़ों को भी मार सकता है, तो ये इसका बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट था। What components are often called building blocks of body, किनको अपने शरीर का निर्माण खंड कहा जाता है? हमारे शरीर का निर्माण खंड होते हैं प्रोटीन्स। आप एक चीज़ समझ सकते हो, जब हम जिम वगैरह भी जाते हैं तो हमारा जो प्रॉपर फोकस रहता है प्रोटीन इनटेक पे रहता है, कार्ब्स कम करते हैं, प्रोटीन पे ही फोकस रहता है, क्योंकि हमारी बॉडी में ये माना जाता है मसल्स हो गई, मांसपेशियां हो गई, एनर्जी हो गई, सब कुछ कहाँ से आएगा? प्रोटीन से। तो इसका आंसर क्या हो गया? Protein. Which of the following characters are correct about phylum Echinodermata? Echinodermata के बारे में कौन सी चीज बिल्कुल ठीक है? तो चलो ये पढ़ने से पहले मैं आपको कुछ पॉइंट अपने आप बता देती हूँ। एकिनोडर्मेटा मैंने याद कराया था, नो, ये बोलते हैं नो, ये हर चीज को मना करते हैं। क्यों? क्योंकि इनके पास सब कुछ है। इनके असल में ना जितने ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जितने जानवर होते हैं, उनके अंदर कुछ ना कुछ कैविटी, जगह खाली होती है जहाँ पे कुछ भरा होता है। तो हमारे अंदर भी भरा हुआ है, उसको बोलते हैं कॉलम, ठीक है, कॉलम नाम की कैविटी होती है, कॉलम नाम का वो केमिकल होता है। तो कुछ जानवर होते हैं जिनके पास कोई कैविटी नहीं होती, कुछ जानवर होते हैं जिनके पास आर्टिफिशियल कैविटी होती है, मतलब आर्टिफिशियल केमिकल होता है, उसको सूडो कॉलम बोलते हैं, सूडो मतलब फेक। कुछ होते हैं जिनके पास ओरिजिनल कॉलम होता है, जैसे हम लोग हैं और भी बहुत सारे लोग हैं, जो जितनी आपकी फिश वाली फैमिली है उन पे मिलेगा, जितनी आपकी बर्ड्स वाली फैमिली है उन पे मिलेगा, तो इन सब पे मिलता है। तो ये हर चीज़ को नो क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनके पास है। तो एक तो इनके पास कैविटी है, कौन सी? कॉलमेट कैविटी है, यानी कॉलम की इनके पास वो केमिकल है। साथ में इनकी बॉडी जो है बाइलेटरली सिमेट्रिकल होती है। अगर बॉडी को दो हिस्सों में बांटोगे तो लेफ्ट साइड और राइट साइड बिल्कुल बराबर होती है। ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है जो लर्न करने पड़ेंगे एकिनोडर्मेटा के। डर्माटा, ठीक है, तो आप डर्माटा को याद रखो कि जैसे अगर आप दो हिस्सों, डर्माटा में डर से याद रखो दो हिस्सों में, ये वैसे कोई लॉजिक नहीं बन रहा लेकिन फिर भी डर से दो दो बना लो कि दो हिस्सों में बांटोगे तो दो हिस्सों में बिल्कुल इक्वली टूट जाएगा, यानी बाइलेटरली सिमेट्रिकल है। तो इसमें आएगा gastro gastrovascular cavity coelom present, जी नहीं, गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी हमने नहीं कुछ नहीं पढ़ा। कॉलम प्रेजेंट ये ठीक है, कॉलम बिल्कुल प्रेजेंट रहता है, बाइलेटरल सिमेट्री द्विपक्षीय सममिति होती है, तो ये इसका आंसर करेक्ट है। और बाकी आपको पढ़ने की भी जरूरत नहीं है क्योंकि एकिनोडर्मेटा में याद ही दो पॉइंट रखने हैं जो मैंने अभी आपको बताए, क्लासेस में भी पूरा एक्सप्लेन कर रखा है एग्जाम्पल्स के साथ।
How do humans acclimatize at high altitudes? जो मनुष्य होते हैं बहुत हाई अगर ऊंचाई पे जाने पे अपनी बॉडी में क्या चेंजेस उनकी बॉडी में आ जाते हैं, अपने आप को कैसे अनु-, अनुकूल करते हैं। देखो हाई टेम्परेचर पे जाने पे होता क्या है कि प्रेशर कम हो जाता है बहुत, सांस लेने में दिक्कत होती है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, सांस हम ले रहे हैं, ऑक्सीजन हम ले रहे हैं, किसकी मदद से? आरबीसी की मदद से, रेड ब्लड सेल्स, लाल रक्त की जो कोशिकाएं होती हैं उनकी मदद से। तो हाइट पे जाते जाते हमारी बॉडी में एक चेंज आता है, रेड ब्लड सेल्स बढ़ जाते हैं बहुत ज़्यादा, खून बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है ताकि ज़्यादा ऑक्सीजन अंदर आए। साथ साथ हेमोग्लोबिन का भी ना हम वो कर देते हैं, जो हेमोग्लोबिन अट्रैक्ट करता है ऑक्सीजन को उसको थोड़ा कम कर देते हैं ताकि बॉडी के अंदर जैसे ही आएगा हेमोग्लोबिन उसको पकड़ के ना रखे, जल्दी जल्दी बॉडी को देता रहे। तो increasing white blood cell, white blood cell का कोई काम नहीं है। Increasing red blood cell, decreasing binding affinity of haemoglobin and increasing breathing rate, यही सही है। रेड ब्लड सेल बढ़ेंगे, हेमोग्लोबिन का जो आ, बंधन स्नेहता है यानी उसको अट्रैक्ट करने का जो पावर है उसको कम करेंगे, साथ में ब्रीदिंग रेट बढ़ा देंगे यानी जल्दी जल्दी सांस लेंगे ताकि ज़्यादा ऑक्सीजन आए। तो ये इसका करेक्ट आंसर है। Which disease refers to the inflammation of liver? जो आपका यकृत होता है, लीवर होता है, अगर वो फूल जाए, उसमें सूजन आ जाए किसी भी कारण से, चाहे वो इन्फेक्शियस वायरस हो यानी जो फैलने वाला वायरस होता है वो हो, या नॉन इन्फेक्शियस हो जो नहीं फैलता उसके थ्रू, किसी के भी थ्रू अगर आपके यकृत में, लीवर में सूजन आ जाती है तो हम उसको बोलते हैं हेपाटाइटिस। ठीक है, हेपेटाइटिस नाम की बीमारी होती है जो आपके लीवर को सूजने की वजह से होती है। निमोनिया होता है लंग्स की वजह से, ट्यूबरकुलोसिस टीबी भी होता है लंग्स की वजह से, डायबिटीज होता है शुगर लेवल बढ़ जाए अगर बहुत ज़्यादा हो जाए तो शुगर लेवल की वजह से, हेपेटाइटिस होता है लीवर यानी यकृत की वजह से। What is the role of ribosomes of a polysome? Ribosome क्या करता है? प्रोटीन बनाता है ना, तो जिसमें भी आएगा प्रोटीन, आपको मैं बताती हूँ प्रोटीन बनता भी कैसे है, मैं ये भी समझा दूँ। आपको पता है हमारे सेल में डीएनए होता है, सारी इंफॉर्मेशन डीएनए में है, राइट। प्रोटीन का जो मेन काम करता है डीएनए का छोटा भाई करता है, डीएनए का छोटा भाई है आरएनए, ठीक है। तो आरएनए का काम होगा सारा प्रोटीन का। तो देखो करता कैसे है, सबसे पहले क्या करेगा डीएनए, डीएनए को अगर प्रोटीन बनाना है, अब खुद तो जाके बनाएगा नहीं वरना खुद खत्म हो जाएगा। डीएनए कहता है मैं यहीं रहूंगा, मैं अपने आप की एक कॉपी बना के दे देता हूँ, तुम इसको मेरे छोटे भाई में कन्वर्ट कर लो, वो प्रोटीन बना देगा। तो सबसे पहले डीएनए अपने आप को रेप्लिकेट करता है, डीएनए खुद का मतलब बिल्कुल फोटोकॉपी करके देता है कि मैं तो यही हूँ, तुम मेरी फोटोकॉपी रख लो।
अब ये जो फोटोकॉपी होती है हम उसको चेंज करते हैं आरएनए में, राइट। तो आरएनए क्या करता है मैं ये भी बता दूं, आरएनए ही आगे प्रोटीन, मतलब ये समझ लो कि डीएनए ना कोड होते हैं, तो डीएनए ने कहा मैं अपने कोड देता हूं तुम्हें, फिर हम क्या करेंगे उस कोड को बदलेंगे आरएनए के लिए। तो हम करते हैं आरएनए का ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसक्रिप्शन का मतलब समझ लो हमने कोड को चेंज कर दिया, इसको हमने किस में चेंज कर दिया, आरएनए में चेंज कर दिया। अब आरएनए में हम कोड बदल देंगे ताकि वो आरएनए में बदल जाए और ऐसे कोड लिख देंगे जो प्रोटीन का काम करते हैं। तो तीसरा है यहाँ पे क्या होगा, प्रोटीन में अनुवाद हो जाएगा, यानी ट्रांसलेशन हो जाएगी प्रोटीन की। तो ये तीन स्टेप होते हैं जब प्रोटीन बनता है। तो आप ये समझ लो ये जो काम होगा <coughs> ये करते हैं आपके राइबोसोम्स, इस तरीके से रखो। तो राइबो राइबोसोम्स क्या करते हैं, प्रोटीन बनाते हैं। आप चारों ऑप्शन पढ़ते हैं। क्रिएट आरएनए, वो आरएनए बनाते हैं, नहीं, आरएनए तो डीएनए खुद को कॉपी जब करेगा तभी हो जाएगा, ये नहीं है। हेल्प इन मेकिंग डीएनए नहीं है। हेल्प इन डीएनए रेप्लिकेशन नहीं है, डीएनए खुद अपने आप को कॉपी करता है, किसी की जरूरत नहीं होती। Translate RNA into proteins RNA, RNA को किसमें बदलेगा, प्रोटीन आरएनए में बदलेगा, तो यही इसका करेक्ट आंसर है। Identify the disease that is caused due to inadequate secretion of insulin. Insulin की अगर कमी हो जाए तो क्या होगा, हमें शुगर हो जाएगी, डायबिटीज हो जाएगी, तो इसका आंसर होगा डायबिटीज मेलिटस, इसका ये करेक्ट आंसर है। Which of the following microscopic cells are of an amoeboid amoeboid shape? ये दोबारा क्वेश्चन आ गया। हमारे शरीर, हमारे सेल में, कोशिका में ऐसा कौन सी सेल है, हमारी बॉडी में ऐसी कौन सी सेल है, शरीर में कौन सी कोशिका है जिसकी जो शेप होती है वो एमीबा की शेप होती है। तो एमीबा की शेप यानी जो आपका ऐसी कोई फिक्स शेप नहीं होती, वो होते हैं आपके वाइट ब्लड सेल्स। अभी मैंने कुछ क्वेश्चन पहले ही बताया थी ये बात आपको। तो सफ़ेद रक्त की जो कोशिकाएं होती हैं, श्वेत रक्त कोशिकाएं, उनकी कोई शेप नहीं होती। ऐसे भी याद रख सकते हो कि बहुत कम टाइम होता है इनके पास जिंदा रहने का, एक या दो दिन। तो एक या दो दिन में आके अपना काम करके जाएंगे ना, इनको शेप से कोई मतलब ही नहीं होता। तो इनकी कौन सी शेप होती है, एमीबा की तरह शेप होती है वाइट ब्लड सेल्स की। विच एल्गेई प्रोड्यूसेस अगर, कौन सी शैवाल ऐसी है जिससे अगर मिलता है। अगर क्या है ये मैं बताती हूँ। जिलेटिन आप लोगों ने देखा होगा बहुत ज़्यादा, मतलब अगर किसी भी चीज़ को जेली में बदलना है ना तो जिलेटिन डाल दो, जेली में बदल जाएगा। लेकिन जो लोग वेगन होते हैं, जो हाथ ही नहीं लगाते एनिमल प्रोडक्ट्स को, दूध तक नहीं लेते, वो कुछ नहीं लेते, घी दूध कुछ नहीं, वो सिर्फ प्लांट प्रोडक्ट्स को यूज़ करते हैं, तो वो जिलेटिन की बजाय यूज़ करते हैं अगर। तो अगर किससे बनता है, अगर एक शैवाल से मिलता है जिसका नाम है ग्रेसिलेरिया। ग्रेसिलेरिया दिखने में ऐसी होती है और इसी से हमें अगर अगर मिलता है।
ठीक है। Which membrane bound organelles first discovered in 1857 are referred to as energy factory of the cell? यानी इनमें से ऐसे कौन से कोशिकांग है जिन्हें ऊर्जा कारखाने कहा जाता है? बहुत आसान है। एनर्जी फैक्ट्री कहाँ से निकलती है एनर्जी? माइटोकॉन्ड्रिया से ना, अभी तो बताया। तो माइटोकॉन्ड्रिया को एनर्जी फैक्ट्री बोला जाता है। और किस फॉर्म में एनर्जी देते हैं ये हमें? एटीपी। एटीपी की फुल फॉर्म एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। ये एक केमिकल है जिसमें बहुत सारी एनर्जी होती है, तो जब भी हमें एनर्जी चाहिए होगी हम इसको तोड़ लेंगे, हमें एनर्जी मिल जाएगी। Which enzyme is present in saliva? आपने ये डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ा हुआ है, मैंने आपको क्लास में बताया हुआ है। सलाइवा एस से शुरू है और इसके अंदर जो एंजाइम होता है वो होता है सलाइवरी एमाइलेज। हमेशा एमाइलेज मिलता है स्टार्च इसमें, तो इसका आंसर होगा एमाइलेज। सलाइवा में यानी जो लार होती है उसमें जो एंजाइम मिलता है वो होता है आपका एमाइलेज। पेप्सिन कौन निकालेगा? पेप्सिन निकालता है स्टमक, पेट के अंदर। ट्रिप्सिन कौन निकालता है? पेनक्रियाज, अग्नाशय जिसको बोलते हैं। रेनिन, रेनिन हमने नहीं पढ़ा है, तो मेनली ये दो थे। रेनिन आपका आउट ऑफ द वो है, तो आप फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Choose the correct sequence for the central dogma. केंद्रीय डॉगमा के लिए सही क्रम चुने। एमआरएनए ट्रांसक्रिप्शन मतलब प्रोटीन सिंथेसिस के बारे में ये आपको बता रखा है, प्रोटीन बनता कैसे है। मैंने अभी जस्ट बताया था। सबसे पहले क्या होगा, डीएनए खुद को कॉपी करेगा। ये एमआरएनए ट्रांसक्रिप्शन तो नहीं होगा, सबसे पहले डीएनए ही खुद को कॉपी करता है। डीएनए रेप्लिकेशन यानी डीएनए की प्रतिकृति बनेगी, यानी एक जेरोक्स कॉपी बनेगी। फिर एमआरएनए ट्रांसक्रिप्शन होगा, यानी एमआरएनए का प्रतिलेखन होगा, दोबारा लिखे जाएंगे कोड्स। फिर क्या होगा, प्रोटीन ट्रांसलेशन, यानी प्रोटीन अपने आप को अनु प्रोटीन स्थानांतरण, यानी ऐसे कोड लिखे जाएंगे जो किसमें बदल जाएंगे, सीधा प्रोटीन में। तो इसका करेक्ट आंसर डी ही है। हमेशा ध्यान रखिएगा, प्रोटीन अगर बनने हैं तो हमेशा पहले डीएनए खुद को कॉपी करेगा, तो डीएनए रेप्लिकेशन से प्रोसेस इसकी स्टार्ट होती है। Which biological stain is used in histology and cytology to color all cell nuclei red? कौन सा केमिकल यूज करते हैं? ऐसे माइक्रोस्कोप में जब स्कूल में थे तो स्लाइड्स दिखाते थे मैम कि ये सेल्स की स्लाइड है, कोशिकाओं की कैसे दिखती हैं कोशिकाएं, टिश्यूज कैसे दिखते हैं, तो रेड कलर के, पिंक कलर के, यही कलर के सेल्स दिखाई देते थे। तो वो रेड कलर के लिए कौन सा कलर यूज करते हैं? हम यूज करते हैं सेफ्रानिन। सेफ्रानिन वो डाई है जिससे रेड कलर मिलता है। सेफ्रानिन रेड भी दिखाता है, सेफ्रानिन ऑरेंज भी दिखाता है और पिंक भी दिखाता है। तो सेफ्रानिन यही वाली शेड दिखाता है।
With whom did Camillo Golgi, ये साइंटिस्ट ने किसके साथ नोबेल पुरस्कार जीता? क्योंकि इन्होंने नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र पे काम किया था। कैमिलो गोल्गी ने एक और चीज पे काम किया है, गोल्गी से याद रखो गोल्जी बॉडीज, जो गोल्गी काय होते हैं, गोल्जी काय होते हैं, उन पे भी काम किया है। लेकिन इनको 1906 में नोबेल प्राइज मिला था गोल्गी को, एक गोल्जी बोलते हैं, सॉरी मेरी मिस्टेक, गोल्जी को मिला था एक नोबेल प्राइज, किनके साथ? काजल के साथ, ठीक है, काजल के साथ इनको नोबेल प्राइज मिला था क्योंकि इन्होंने तंत्रिका तंत्र पे काम किया था। तो आप देख सकते हो इटोर मार्किया फावा, ये गलत है। सेंटियागो रेमोनी काजल, काजल आ रहा है, यही है सेंटियागो रेमोनी काजल। तो आपको नाम जब भी आप याद रखोगे ना, दिमाग में रखना कुछ ऐसा शब्द जो आप याद कर पाओ। काजल नाम है तो क्या आपका नाम आ गया सेंटियागो रेमोनी काजल। तो ये था आज की वीडियो का part 1, जिसमें आपने chsl 2021 में जितने क्वेश्चंस आए हैं वो कवर किए हैं। बायोलॉजी के क्वेश्चंस अनयूजुअली, यूजुअली ही बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, तो इसलिए इस वीडियो को इतना ज़्यादा लंबा नहीं रखा गया। इसके सेकंड पार्ट में हम बचे हुए क्वेश्चंस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। एसएससी के रिगार्डिंग अपडेट्स के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, साथ ही साथ प्लेलिस्ट में जाके आप videos time to time check कर सकते हैं। जितने एस्पिरेंट्स को ऐसा लग रहा है ये वीडियो देखने के बाद कि हाँ हमको कोर्स की नीड है या हमको सारे टॉपिक्स कवर करने हैं, तो ऐप पर कोर्स अवेलेबल है जिसपे पूरा सिलेबस ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, एक वीडियो भी मिसिंग नहीं है, प्रैक्टिस सेशंस भी उस पर डल रहे हैं, साथ साथ पी वाई क्यूज़ की वीडियो भी उस पर डल रही हैं, तो आप जाकर एनरोल कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। साथ ही साथ मैथ्स के लिए भी अगर आपको एनरोलमेंट चाहिए तो पूरा का पूरा फाउंडेशन कोर्स ऐप पे अवेलेबल है। तो हम मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much and have a very nice day.